अब रुख करते हैं बैंगलूर का जहां पर सीम जॉक्टर मोहन यादर पहुचे हुए हैं इंवर्टू समिट में तफ्सीरों में भी आप देख सकते हैं अब देश के सिलिकान वेली के नाम से प्रसिद्ध बैंगलूर की इस धर्ती पर मन आनंद से भर्या आपका उत्साओं मंग देख करके आप सबका स्वागत करता हूं नमस्कार मंज पर जिनकी गरीमामय उपस्तिती है पदम स्री मेरे नाम रासी स्री मोहन दास पाई जी आपका अभी नंदन है को-founder and partner in capital partners स्री स्रीमान green co group के चैर मैं अनिल कुमार जी आपका आभी नंदन है अभी नंदन है लेप इंडिया प्राइवेट लिमिटेट के सियो शिव वेंका ट्रमन जी वाइस शेयर मन सियाईए सिद्धार्थ सेठी जी मंचपर उपस्तित मद्रेश सरकार के सभी माननी अधिकारी गण इस अवसर पर अलग-अलग छेतर से आयवे निवेश शेतर की स्वनाम धन्य हस्तियां आस्ट्रेलिया की हमारी अपनी राजनरीक परिवार से वो भी हमारे हिस्सा बनी है आपका भी बंदन है अभी नहीं देए मतबदेश सरकार के माध्यम से करनाटक आकर के आज के इस दोर में जब आप से में बात कर रहा हूं तो करनाटक के हम सब बेंगलोर की इस वर्तमान की दसा के लिए जिनोंने अपना खून पसीना एक करके भारत का मान बढ़ाया संबान बढ़ाया ऐसी सारी हस्तियां बेठी है मैं आपका वन्दन करता हूं और भी नंदन करता हूं भारत को दुनिया में हजारों साल से सोने की चिडिया के नाम से जाना जाता था और ये केवल कहने वाली बात नी हमारी उद्धम सिलता की हमारी परिष्टरम की हमारे काम करने की कारिपद्धती की और सब को लेके साथ चल करके मानवता के मार्ग दिखाने की हजारों साल की हमारी एक पहचान रही उस पहचान में हमारी उद्धम सिलता भी छिपी हुई है कल्पना सिलता भी छिपी हुई है बोद्धिक छमता भी छिपी होई है और ये बोद्धिक छमता में व्यावसाइक निपूर्णता की ही परकास्था है कि यसास्वी प्रधानमंत्री के नेत्रतों में हम केवल इसमरन करें कुछ साल पहले तक भारत की एकनोमी की द्रश्टी से कहीं गिंती होती नहीं थी ऐसा लगता था कि जरा हमारे लिए बोलने के लिए ज़्यादा कुछ है नहीं लेकिन कम समय के अंदर हमारी अपने उपलब्द संसादनों के बलबूते पर और ये बोद्धिक छमता के भरोसे से दुनिया की पांचवी एकनोमी बना करके मानी मोधी जी ने जो कमाल किया है उसमें निश्यद रूप से आपका बहुत बड़ा योगदान है और बदलते दोर में जिस प्रकार का समय चल रहा है कदम कदम पर हमको अनकूलता भी दिखाई दे रही चुनोतियां भी दिखाई दे रही और अनकूलता चुनोतियों मेंसे अलग अलग बहुत सारे सेक्टर निकल के आ रोह stellar है जिसमें बहुत बड़ी एक हमारी अलग रहा निकल रही जिसके भरोसे से निश्यद रूप से हमारा अपना आने वाला भविश्य बहुत उज्वल होने वाला है मझे इस बात की प्रसनता है ये शश्वी प्रधानमंत्री की तीसरी बार की सरकार में जो उनने आववान किया था और पूरे देश ने एक जुटता के साथ जिस रास्ते पे मानी मोदी जी की सरकार जा रही है उसमें सभी ने कदम बढ़ाया है और आपने सबसे अदा महत्व की इस मार्गों को आगे बढ़ने के लिए हिम्मत दिखाई मैं आप सब का वंदन करता हूँ विनंदन करता हूँ कुछ चुनोतिया भी हमारे देश की है जिस चुनोतियों के भरोसे से हमारे महनत का साथ अपनी महनत तो करते हैं महनत करने में कहीं कोर कसर बाकी नहीं लेकिन उचित मारदर्सन टेकनोलाजी का योगदान अंदर की इच्छा सक्ति को आगे बढ़ने के लिए ललक लगाते वे लोग लेकिन नवीन अनुसंधान की नई परंपरा में नवीन स्टार्टप के माध्यम से जो रमार्ग खुलता है उस मार्ग के माध्यम से निशिद रूप से भारत की तरब दुनिया देखेगी और भारत अपना हक हासिल करेगा यह हमारी बड़ी संभावना है मैं अपने इस अउसर पर खासकर इस अउसर पर मद्देश को उसी दरिश्टकोर से देख रहा हूँ कि जब हम करनाटक में आके बात करते हैं कोयमबटूर में बात करते हैं और सरकार के माध्यम से जब इस तरह के आफर देते हैं तो वरतमान के दोर में देने में थोड़ा प्राक्पटा जरूर लगेगा लेकिन मैं काल के प्रभा के उस उधारन को जरूर आपके सामने लना चाहूंगा जिसके माध्यम से हमारी सरकार की मनोदसा क्या होना चाहिए वो आपके सामने आ जाएगा हम सब जानते के हमारा सन की सुरुआत होती है जैसे इसवी सन दोहजार चोईस की बात करेंगे ये इसामसी के जन्म के साथ होता है हिजनी समवत की बात करेंगे तो वो उनके सरीर छोड़ने के साथ जुड़ा हुआ है लेकिन हमारे विकरम समवत की बात करते है तो विकरम समवत यह अपनी पुरुसार्थ का है हमारे पराकरम का है और पुरुसार्थ पराकरम से ज़्यादा यह सरकार की उस मनोदसाका जिसका हम सब इंतजार कर रहे में आपको थोड़ा बताना चाह। विक्रम समवत 2021 चल रहा है अर्थात यह विक्रम समवत 2021 नया साल हमारा जो होता है वो नया साल का परिवर्तन कैसे होता हमे उस इतियास पर ले जाना चाहूँगा विक्रम समवत, विक्रमादित्ति ने रोम के तक जाकर के देश के आकरांताओं को मार मार के छोड़ा था जिनने हमारे देश पे सकोने कबजा किया एसा माना जाता है लेकिन हो मुझे को हटाने के बाद एक बार फिर देश अपने पेरों पे खड़ा हो देश का हर आंगन हर घर हर जगे हमारी अपनी जो पुरानी इस्थिति उसको बहाल करे तो विक्रमादित्य ने जब हमारे हैं समवत की प्रारम करने की पद्दती क्या है ये केवल बताना चाहूंगा उन्होंने जितने भी अपने पूरे देश के भुभाग के नागरिकों से कहा है कि किसी पे भी कोई करजा हो वो सारा करजा मेरे पास बही दस्तर देने वाले और लेने वाले साहूकार और लेने वाले जो करजदार है दोनों आ जाए वो सासन से सबका एक एक पैसा करजा सरकार चुकाएगी किसी पे कोई करजा नहीं होना चाहिए यह हमारी गोरवसाली परंपरा क्योंकि हमको जब समाज को लेगे आगे बढ़ना है तो जो जिस छेत्र में आगे बढ़ना चाहता है सरकार को उसकी माँ मदद करना चाहिए ये हमारी परंपरा है सरकार जब मदद करती है तो अपनी उद्धम सिलता प्रारंब होती है हमारी छमता, बोद्धिक योगिता हाथ की महनत सबका योगदान मिलता है और ये विक्रम समवत में मैंने बताया है कि विक्रमादित ने अपने पास कितना धन देने का मन बनाया होगा अंदाज लगा सकते जो पूरे देश का करजा चुकाने की हिम्मत रखे लेकिन ये तो आदा बता रहा हूँ आनन्द तो तब ओर आएगा कि विक्रमादित ने उतना ही नहीं किया और लोगों ने कहा कि ये तो हमने पुराने दम जिसमें वो समवत की सुरुवात कर सकता है ये उजवल परंपरा भारत की है जिसके करण से हमारी दुनिया में संस्क्रपी सदेव मान सम्मान पाती रही है अर्थाथ जब हमारा युद्ध काल होगा तो युद्ध में हमारे सेनिक अपनी सेनिकों की मनोदसा की पराकास्टा करेंगे हम बहात्तुरी से महा मुकाबला करेंगे लेकिन जब युद्ध काल नहीं है तो हमारे देश को आगे बढ़ाने के लिए सभी छेत्रों में सरकार की मनोदसा, मनोभावना इसी भाव के अधार पर होना चाहिए कि जो जिस छेत्रों में आगे बढ़ सकता है उसी छेत्रों में बढ़ाने की जर्वत है वो मुझे इस बात की प्रसनता है हमारी सरकार बनने के बाद हमने ये सभी सेक्टरों में समान रूप से आगे बढ़े हैं चुकि यहां बहुत बड़े पेमाने पर आईटी के लोग भी बेठे आईटी के तरह से भी हमने अमारे आईटी के जो सेकेटरी है उनने बहुत अच्छे से बात रखी है कि आज व्यापार व्याउसाई के लिए जिस प्रकार की जर्वत है वो सब हम देने को तयार है वागर परमात्मा ने हमको अगर बेंगलोर में इस लायक बनाया है तो बेंगलोर में ही नहीं रुकना है आपको पूरे देश और दुनिया में आगे तक छाना है तो मद्यब्देश भी रास्ते में आता है मद्यब्देश आपको बुला रहा है आपको आमंत्रित कर रहा है आपको कोई अंतर नहीं लगेगा बेंगलोर में बेठे बेठे, आप मदिपदेश में भी उत्ती ताकत से व्यापार व्यवसाइ बढ़ा सकते हैं, बलकि मैं तो मुम्मित करता हूँ कि जैसे अब ये बहुत अच्छी बात आपने कही है, कि ये भाई बेन का रिस्ता से मैं दे सकता हूँ, और केवल IT में क्या, किसी सेक्टर में भी, इनर्जी सेक्टर में अभी आपके बीच में से आपने कहा है, वरतमान में आज मज्दिपर्देश अपने सरपलस इनर्जी स्टेट के नाते से जाना जाता है, और उसमें भी 23 प्रतिसत नवकर्णी उरजा ह हमारे अपने परंपरागत सुरोत के बजाए यह जो हमारी नवकर्णी उर्जा की जो महत्ता है और उससे भी आगे जाए कौन सा सेक्टर है टूरिजम का है टूरिजम में तो भी आपने फिल्म देखी है हमारी विदीसा ने बहुत अच्छा अपना प्रस्तूति करण दिया है लेकिन टूरिजम में भी केवल वू टूरिजम नहीं religious टूरिजम, health टूरिजम, education से सारे च्छतर में और MSME के हमारे PS ने बहुत अच्छी बात रखी, industry की दिरस्टरी से भी बहुत अच्छा है, food industry की भी बात करें, तो जैसे आपने बता है कि इधान का कटोरा देश का हो ग FCI को पूरे देश में सरवादिक गिहों की सप्लाई कोई करता है तो हमारा अपना मद्दिप्रदेश करता है और किवल गिहों नी दलहन उत्पादन में भी उतनी आगे है और बलके आगे बढ़े तो हमारा अपना हर्टी कल्चा सेक्टर भी बड़े पेमाने पर आज जितनी अपनी उत्पादन छमता है अपने उस छोटे से अंतराल में बहुत तेजी से आगे बढ़ा है तो बहुत बड़ी संभावना है ज्यादा मैं कुछ बोलुआ नहीं बोलने के लिए तो बहुत कुछ है लेकिन काफी समय हो गया हम पत्र लिखते है और पत्र लिखते तो पहल पत्र दनियवाद नहीं बहुत लेखते है अपने घर नहीं बहुत बहुत प्रण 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 चीफ मिनिस्टर ओमाध्यप्रदेश इस अप्रण चंत्रमोली शुकला येस a Managing Director for MPIDC to please propose the vote of thanks बहुत है अधरनी माने मखमात्री महदर मंच परपस्थित आधरनी पाई साहब आधरनी अनिल कमार जी आधरनी शिव वेर्ना ट्रमनी जी आधरनी सदार सेथी जी मंद्यप्रदेश सरकार के सभी वरिष्टतिकारीगन और इस